गुड गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स मैं आज आपको हिंदी फ़र्स्ट में चैप्टर फिफ्टीन दोष दुर्गुणों को निरखिए परखिए पढ़ा रही हूँ। इसमें संत विनोबा प्रातः टहलने के लिए तीन मील पैदल जाया करते थे, कंधे पर फावड़ा रखे रहते ताकि रास्ते में जहाँ भी अस्त व्यस्तता या गंदगी हो उसे साफ़ करते चलें। एक किसान ने पूछा, आप यह फावड़ा रोज़ लाद कर क्यों आते हैं? उन्होंने कहा, मेरा प्रथम कार्य सफ़ाई है, इस कार्य के लिए आवश्यक उपकरण तो चाहिए ही, सिपाही भी तो कंधे पर बंदूक रखकर चलते हैं। तो संत विनोबा भावे जब घूमने निकलते थे तो रास्ते में जो भी गंदगी देखते थे उसे साफ़ करते चलते थे और यही देख करने के लिए वो अपने साथ फावड़ा लेकर चलते थे कंधे पर रखकर। तो एक किसान ने उनसे पूछ लिया कि आप ऐसा रोज़ क्यों करते हैं? तो उन्होंने कहा, मैं मेरा जो पहला कार्य है वो सफ़ाई है और जो रास्ते में सफ़ाई करने के लिए जो उपकरण की ज़रूरत है वो मुझे लेकर चलना ही पड़ेगा। जिस तरह की देश की रक्षा करने के लिए सिपाही अपने सिर, अपने कंधे पर बंदूक लेकर चलते हैं। राह के कांटे कंकड़ देखकर चलना और उनसे बचते हुए पैर रखना ही उचित है। इसे सतर्कता और समझदारी कहा जाएगा, किंतु यह नहीं मान बैठना चाहिए कि हर जगह हर राह सीमेंट से बनी साफ़ सुथरी है, हर मार्ग पर रोड़े हैं, उन्हें पूरी तरह हटाया नहीं जा सकता। साथ ही यह भी आवश्यक है कि पैरों को ठोकरों से चुभन से बचाया जाए, अन्यथा घायल हो जाएँगे और नियत स्थान तक पहुँचने से पहले ही मरहम पट्टी की व्यवस्था करनी पड़ेगी। और फिर ये भी कहा गया है कि जब हम रास्ता चलते हैं तो हर जगह हमें साफ़ सुथरी नहीं मिल सकती, रास्ते में हमें कभी कांटे कभी पत्थर मिलेंगे मिलेंगे, तो उनसे बचने के लिए हमें खुद अपने पैर को संभाल कर चलना पड़ेगा, नहीं तो क्या होगा कि हमारे पैर घायल हो जाएँगे और जब हम घायल हो जाएँगे तो हमें जहाँ तक पहुँचना वहाँ तक पहुँचने के लिए पहले हमें मरहम पट्टी करानी पड़ेगी। इस संसार में कुछ अपवाद जैसे देव मानवों को छोड़कर ऐसे लोग कम हैं जिनके गुण कर्म या स्वभाव में कोई कमी ना हो या कुछ ना कुछ त्रुटि ना हो। मतलब भगवान को छोड़कर इंसान संसार में जो भी जीव हैं उनके अंदर कोई ना कोई कमी ज़रूर होती है। ऐसी त्रुटि अथवा त्रुटियों के कारण उनके समूचे व्यक्तित्व को घटिया मान लेना उचित नहीं और कमी के कारण किसी को भी गलत मान लेना या घटिया मान लेना ठीक नहीं है। तब क्या उन दोषों को सहन किया जाए? तो ऐसी स्थिति में क्या हमें उन दोषों को सहन कर लेना चाहिए, उनकी उपेक्षा की जाए या उनकी अवहेलना करनी चाहिए, स्वयं को उनका समर्थक या सहायक बना लेना चाहिए, उनको हम उन गलतियों को हम आ, सही मान लें और उनके सहायता करने लगे? नहीं, इस सीमा तक दरगुजरने की भी ज़रूरत नहीं है। नहीं, हमें ऐसा भी करने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ तक अपना वश चले दुर्गुणों को हटाया और मिटाया जाना चाहिए। हमारी जहाँ तक कोशिश हो हम दुर्गुणों यानी गलत कामों को हमें दूर करना चाहिए, दुष्प्रवृत्तियों पर अंकुश लगाना चाहिए, गलत आदतों को होने से बचाना चाहिए। पर इसके लिए आतुर होने की, आतिवादी बनने की आवश्यकता, लेकिन इसके लिए जल्दबाजी करने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। हमारी दृष्टि मध्यवर्ती होनी चाहिए, हमें कार्य धीरे धीरे करना चाहिए। दुष्प्रवृत्तियों से बचना भी आवश्यक है, यानी गलत आदत से बचना भी आवश्यक है और अन्यायों के दुर्गुण अपने ऊपर आक्रमण ना करने पाएँ और किसी का भी अन्याय करने के प्रति जो हमारा गुण है वो दुर्गुण वो हमारे अंदर नहीं आने पाए, इससे सतर्क रहने की भी हमें ज़रूरत है। किंतु किंतु इतने पर भी लोगों में अवांछनीयताएँ बनी रहें तो उन्हें सुधारने के अतिरिक्त सहन करने की, तालमेल बैठाने की चेष्टा करनी चाहिए। लेकिन लोग तब भी ना सुधरें तो हमें उन्हें सुधारने की कोशिश करनी चाहिए। सब मनुष्य पूर्णतया निर्दोष बन जाएँगे और देव मानवों जैसा शुद्ध पवित्र जीवन जिएँ, इसकी आशा करना व्यर्थ है कि सब लोग बिल्कुल निर्दोष हो जाएँगे या किसी के अंदर कोई कमी नहीं होगी, इसको सोचना व्यर्थ है। संचित कुसंस्कार समय समय पर उभरते रहते हैं। जिसके अंदर कुछ गलतियाँ कुसंस्कार होते हैं वह समय समय पर उभरते ही रहते हैं और कुप्रचलनों का प्रभाव पड़ता है और जो भी कुरीतियाँ उनका प्रभाव सब पर पड़ता है। इन दबावों का जो सामना नहीं कर पाते वे पतन, और जो इस दबाव को झेल नहीं पाते वे पतन पराभव की ओर लुढ़क पड़ते हैं। कुछ समय अभ्यास में आते रहने के उपरांत अवांछनीयताएँ जड़ जमा लेती हैं और स्वभाव के साथ इतनी घुल जाती हैं कि अभ्यस्त को यह पता नहीं चलता कि उसके क्रियाकलाप, चिंतन और चरित्र में कितने दोष दुर्गुण समाये हुए हैं। लोग जब इस इन दुर्गुणों का प्रयोग करते रहते हैं तो उन्हें पता ही नहीं चलता कि उनके अंदर कितने दोष दुर्गुण आ गए हैं। वह अपने आप को निर्दोष ही समझते रहते हैं और एक बार भी उस ओर ध्यान नहीं देते कि भर्त्सना के कटु शब्दों से समीक्षा कर देने पर तिल, और जब कोई उनकी कमी को दिखा देता है तो वह तिलमिला जाते हैं। वह सुधार प्रयास को कोई उन्हें सुधारने की कोशिश करता है तो उसे वो गलत समझते हैं, सुधारने वाले को शत्रु समझने लगते हैं। ऐसी स्थिति बन जाने पर बात बनती नहीं बिगड़ती है। सुधार की जो भी गुंजाइश थी वो भी हाथ से चली जाती है। दोष प्रतिष्ठा का प्रश्न बन जाता है और दोषी चुनौती देने लगता है कि हम अपनी जगह पर सही हैं, जिसमें दमखम हो वो हमें बदलने की कोशिश करके दिखाए। दुराग्रह तथा स्थिति के जा पहुँचने पर जब सुधार संभावना थी वो हाथ से चली जाती है। इस प्रकार समीक्षा व सुधार चेष्टा का प्रयत्न भी निष्फल हो जाता है। यानी जब हम सुधार सकते थे वो वक्त हमारे पास चला जाता है और फिर हमारी सारी कोशिशें बेकार हो जाती हैं। जो दोष अपने में से सीधे टकराते हैं उन्हें बिना संतुलन खोए ऐसा प्रयत्न करना चाहिए कि बचकर निकलने का कोई रास्ता निकल सके। विग्रह प्रायः गलत फहमियों के कारण होते हैं। अन्यायों का सुधार यह तरीका अच्छा है कि उन्हें एकांत में अपनी सद्भावना का स्मरण दिलाते हुए इस प्रकार समझा जाए कि दोषों के बने रहने पर होने वाली हानियों और छोड़ देने पर उत्पन्न होने वाली सुविधाओं को तर्क उदाहरण समेत समझाया जाए। मनुष्य में हठवादिता और अहमन्यता का अंश बढ़ा चढ़ा अवश्य होता है, पर सज्जनता, मधुरता और दूरदर्शिता से वह विशेषता है कि यह दुराग्रह को भी नरम कर सकती है। आ, कोई मनुष्य जिद्दी हो सकता है, लेकिन अगर हम उसे प्रेम और सज्जनता से समझाएँगे तो ये बुराई भी उसके अंदर से ख़त्म हो सकती है। लोगों के दोष उन पर हावी होते हैं, स्वयं दोषी भी रहते हैं। क्रोधी से क्रोधी टकराता है, एक पक्ष विनम्र हो तो दूसरे को आवेशग्रस्तता भी कारगर नहीं होती। यदि कोई गुस्सा हो रहा तो हमें भी गुस्से से काम नहीं लेना चाहिए। एक हाथ से ताली नहीं बजती, इसलिए स्वयं को उद्दंडता और कायरता दोनों से बचाना चाहिए। कायरता भी ऐसा पक्ष है जिसे देखकर अनाचारियों का हौसला चढ़ दौड़ने के लिए उछलता है।
सहायक या साधनों की कमी रहने पर भी कोई मनस्वी व्यक्ति एकाकी भी तनकर खड़ा हो सकता है। बुद्धिमानी है पर उस पर सीमा तक नरम भी ना पड़ा जाए जिसे कमजोरी समझा जाए। शारीरिक कमजोरी की तरह मानसिक दुर्बलता भी उतनी ही कष्टकर है। कमजोर शरीर पर बीमारियों का अनायास ही आक्रमण हो जाता है। इसी तरह इसी तरह जो मन से दुर्बल है उन पर भी अनाचारियों का मन आक्रमण करने के लिए मचलता है। हम दुष्ट तो बने पर दुष्टता सहन भी ना करें। हम अच्छे तो बने लेकिन दुष्टता को सहन नहीं करना चाहिए। सज्जनता, नम्रता और मधुरता में इतना सामर्थ्य है कि वह अनाचार को भी निरस्त करती है और निरुत्साहित भी। सुधार कार्य में यदि वस्तुतः अपनी रुचि हो तो उसे अपने आप से आरंभ करना अधिक सरल है। यदि हम किसी को सुधार करना चाहते हैं तो अपने आप से हमें अपना कार्य आरंभ करना चाहिए। दूसरे लोग कहना ना माने ये हो सकता है, किंतु अपना मन तो समझाया ही जा सकता है। अपनी आदतों पर तो अंकुश लगाया जा सकता है, यानी हम अपने आप को गलत बनने से तो रोक ही सकते हैं। अपने ऊपर संयम बरतने के लिए दबाव डाला सकता जा सकता है। यदि आत्मनिरीक्षण, आत्म सुधार, आत्मनिर्माण और आत्मविकास या चतुर्विध प्रयास निरंतर जारी रहे तो उस चिंतन मनन का प्रभाव अपने व्यक्तित्व को परिष्कृत करने की दृष्टि से बहुत अंशों में सफल हो सकता है। एक पक्षीय कटुता या टकराहट टिकती नहीं, यानी कोई एक तरफ से कटु हमसे बुरा कर रहा है तो वो हमसे अगर हम उसका कोई जवाब नहीं दें, कटुता कटुता से जवाब नहीं देंगे तो वो दूसरा व्यक्ति हमसे हमेशा कटुता नहीं दिखा सकता। आग को ईंधन ना मिले तो उसे देर सवेर बुझ ही जाना पड़ता है। जिस तरह आग को अगर और लकड़ी या जलाने वाली चीज़ ना मिले तो वो एक दिन बुझ ही जाएगी। संबंधित लोगों से में से सभी को सज्जन बनना कठिन है, उनकी दुर्बुद्धि बनी भी रह सकती है, किंतु यदि अपना पक्ष शालीनता से भर लिया गया है तो टकराने की संभावना कहीं अधिक घट जाती है। अपने निजी व्यक्तित्व को हमें इतना शालीन, प्रमाणिक एवं प्रखर बनाना चाहिए कि अन्यायों के दोष दुर्गुणों को निरखने, परखने, सुलझाने एवं सुधारने की आवश्यकता अवश्य में पूरी होती चले।